कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे विशेष कंपनी सेक्रेटरीज की बात करूँगा जिन्होंने लीक से हटके कुछ तो अलग किया, कुछ बेहतरीन किया और आपको इन कंपनी सेक्रेटरीज के बारे में डेफिनेटली पता नहीं होगा। पता है तो आई अप्रिशिएट और आप इनको अपना रोल मॉडल मान सकते हो। और ये वीडियो उनको तो खासकर देखनी चाहिए जो हमेशा कहते हैं कि सर सीएस करके टीचिंग में बहुत सारे लोग आते हैं। बच्चों ये गलत फहमी है आपकी। इनफैक्ट जो सही काम कर रहे हैं टीचिंग में, मतलब टीचिंग में तो बहुत सारे लोग हैं, बट टीचिंग के अलावा आप देखिए, मतलब क्योंकि ना आपको पता ही नहीं है हमारे प्रोफेशन में इतने इतने कोहिनूर के हीरे हैं ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। और आपको जस्ट क्या है ना कि बड़ी पिक्चर आप नहीं देख पाते। Just look at, uh, some of the company secretaries. सबसे पहले कंपनी सेक्रेटरीज जिन्होंने लाइक ये कुछ ऐसे कंपनी सेक्रेटरीज हैं जिन्होंने you know कुछ बेस्ट किया है। तो आपके सामने सबसे पहले हैं महावीर लुनावत सर। रिलायंस में ये मेरे सीनियर थे जब मैं रिलायंस में आर्टिकलशिप करता था। इनके बारे में जानिए। आ, सबसे पहले आ, ये देख लीजिए बच्चों, इन ये he is a merchant banker और one of the best merchant bankers हैं इंडिया में। आ, जो एस एम ईज होती है उनके I P O के लिए he is known as specialist. आप इनको कई बार C N B C T V 18 और बाकी जगहों पर भी देख सकते हैं। इनका मैं आपको पास्ट एक्सपीरियंस एक बार दिखा दूं तो आप देखिए, सबसे पहले ये 2000 अगस्त 2001 से लेकर जनवरी 2005 तक I T C में काम करते थे। देन रिलायंस, अगर आप देख रहे हैं 2005 से लेकर 2010 में इन्होंने रिलायंस में काम किया और मैंने भी 2010 में रिलायंस को, सॉरी मैं 2009 में चला गया था रिलायंस से। देन पीडब्ल्यूसी, बहुत सारे बच्चे ऐसा कहते हैं कि सीएस करके क्या हमको बिग फोर में काम मिलता है। सर ने पीडब्ल्यूसी में भी 2 साल 6 महीने काम किया है। उसके बाद MD and CEO Sarthi capital adviser and then sir बन गए डायरेक्टली, तो सर एमडी सीईओ भी बने हैं and sir became, then sir became the founder of Pantomath advisory. Uh, sir से मेरी बात भी हुई थी इंटरव्यू के लिए, लेकिन मेरा मुंबई जाना नहीं हो पाया टीचिंग की व्यस्तता के चलते। बट डेफिनेटली, uh, अगर आप सच में सर के साथ मेरा इंटरव्यू चाहते हैं या मेरा इंटरव्यू सर के साथ चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। Then I will move on to the second company secretary. Uh, second company secretary is Manish Mishra. Sir भैया ने फोटो नहीं लगाई है यहाँ पे। uh, मेरे एनएसडीएल में ये एक टाइम पे, uh, लाइक, uh, नोन थे, एनएसडीएल में मैं काम करता था। और ये अभी सॉफ्ट बैंक कॉर्पोरेशन, लाइक इनका ये शायद मैंने अपडेटेड वाला प्रोफाइल नहीं लिया है, सॉफ्ट बैंक कॉर्पोरेशन जितनी मेरी लास्ट में बात हुई थी उसके ये कंपनी सेक्रेटरी हैं, but he looks more into finances, तो ये फाइनेंस का काम करते हैं। और इनके मैं आपको पास्ट के एक बार, अ, बता देता हूँ इन्होंने कहाँ पे काम किया। तो ये एनएसडीएल में काम करते थे, अ, काफ़ी काम, अ, लाइक, एनएसडीएल में ही मेरी इनसे पहचान हुई थी। देन मक्वायरी कैपिटल एडवाइज़र, यहाँ पे भी इन्होंने काम किया है। उसके बाद देखिए सिकोया कैपिटल, फॉरेन का एक बहुत बड़ा वेंचर कैपिटलिस्ट है, वहाँ पे इन्होंने काम किया बैंगलोर में। देन इंडिया इन्फोलाइन लिमिटेड में लीगल और compliance assistant vice president AVP थे। देन इनका जो लास्ट अपडेटेड है ये एसबीआई होल्डिंग्स कॉरपोरेशन जापान में, अ, बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट का काम कर रहे थे। और उसके बाद एट प्रेजेंट अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ही works in, uh, soft bank corporation, जो आपको पता है इंडिया का एक बहुत बड़ा फॉरेन इन्वेस्टर है। थर्ड कंपनी सेक्रेटरी जिनके बारे में बात करूँगा बच्चों, मैं आपको बोलता हूँ यस Instagram फॉलो मत कीजिए, Instagram मत देखिए, डिलीट कर दीजिए, बट थर्ड कंपनी सेक्रेटरी जो है जिन्होंने कुछ तो हटके काम किया है, you could see him, he is Ujjwal Pahwa, the young company secretary, और more than seven, uh, six point five lakhs follower इनके Instagram पे हैं बच्चों, and he makes very good videos, और अगर आप चाहें तो इनको फॉलो भी कर सकते हैं। So he is a basically an influencer, but he is influencing the people in a good sense, तो आप इनको भी फॉलो कर सकते हैं। और काफ़ी यंग हैं ये, काफ़ी डायनामिक हैं, तो ये भी लीक से हटके काम कर रहे हैं, and definitely you could see the follower that he has, तो ये भी एक बेहतरीन चीज़ है बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी सेक्रेटरी है बच्चों Amit Bhasin. Yes, he is the chief legal officer and group counsel at Marico Limited बच्चों। सो ही, ये कंपनी सेक्रेटरी नहीं है, but he is the chief legal officer of the company, so he is the company secretary. इनका आपको एक बार पास्ट का थोड़ा सा देखना चाहिए, इन्होंने कहाँ कहाँ पे काम किया है। तो पहले ये एच यू एल में काम कर चुके हैं 2015 से 2017 के बीच में। अब मैंने इनके नीचे का, अ, प्रोफाइल नहीं लिया है। Then he has worked with again 13 साल 10 महीने इन्होंने एच यू एल में वापस लाइक, uh, ही हैज़ वर्कड, मतलब ये इन्होंने अपडेट किया है। और मैरिको में ये फुल टाइम काम कर रहे हैं अभी, but look at his profile, he is the chief legal officer, मतलब C S plus L L B होंगे डेफिनेटली ये। एंड आप इनका प्रोफाइल देख सकते हैं बच्चों, अमेजिंग प्रोफाइल ही हैज़। और मैरिको लिमिटेड आप सबको पता है one of the biggest companies in F M C G sector. तो बच्चों ये भी आपके लिए एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन, और ये सारे लोग आपको, अ, लिंक्डइन पे मिलेंगे, आप इनसे अपना कनेक्शन एस्टैब्लिश कर सकते हैं। Then next Rajesh Kaushik ji, uh, he is the director, he is the director of Max Health Care, one of the best, uh, India की, uh, बहुत बड़ी, uh, हॉस्पिटल, uh, चेन वाली कंपनी है। Plus this is also into insurance, उसकी ये डायरेक्टर हैं लीगल एंड रेगुलेटरी अफेयर्स के, ठीक है। तो आप इनका अगर पास्ट के अचीवमेंट्स देखें तो सबसे पहले आप देखें तो, अम, रेडियस इंफ्राटेल, भारती एयरटेल में भी काम किया है बच्चों। अच्छा, रेडियस इंफ्राटेल के लीगल और कंपनी सेक्रेटरी दोनों पद पे थे। Then again Artemis Medical, I think this is, uh, again foreign company. Varun Beverage आपको पता है कोका कोला का शायद इंडिया में, uh, डिस्ट्रीब्यूशन और मैन्युफैक्चरिंग का काम इनका, इनके पास है। And then he became director. So आप देख सकते हैं बच्चों, आप इनको भी, इनसे भी कनेक्ट हो सकते हैं बच्चों। इतने बड़े-बड़े लोग हैं। सबसे बड़ी बात क्या है, नेगेटिव लोग इतने ज़्यादा हैं इस प्रोफेशन को लेके, मतलब इतना ज़्यादा रायता फैलाते हैं, तो देर आर गुड पीपल, और ऐसे हज़ारों में हैं बच्चों, और इतना अच्छा प्रोफाइल है। और ये सब जितने भी मैं दो तीन कंपनी सेक्रेटरी से बात करूँ, ये सीएस के साथ इन्होंने लॉ भी किया है, जो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करता हूँ। So these are some of the company secretaries बच्चों जिनके बारे में मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो बस मैं यही चाहता हूँ, कीप योर सेल्फ मोटिवेटेड बच्चों। और ये तो चार मैंने ऐसे ही, मतलब मेरे टाइम मेरे दिमाग में थोड़ा सा था कि जिन्होंने कुछ हटके किया है, हटके मतलब they are into C S, but कोई डायरेक्टर बन गया, कोई लीगल ऑफिसर बन गया, कोई इन्फ्लुएंसर बन गया, and someone has become founder of his own merchant banking firm.
सो बच्चों जस्ट करना क्या है, इन सब लोगों ने क्या किया बच्चे, एवरी सबकी स्टोरी सेम है, सब लोअर मिडिल क्लास के बच्चे हैं और ये सब लोगों ने कहीं ना कहीं फेलियर अपनी लाइफ में देखा होगा। अ, महावीर सर को छोड़ के, बिकॉज महावीर सर का जितना मुझे पता है he is a gold medalist, अ, अपने प्रोफेशन में, तो वो बहुत यंग कंपनी सेक्रेटरी थे। रिलायंस में भी उनका जो पैकेज था, हम बस सपना देखते थे कि कभी हमारा पैकेज उतना हो। तो बट बच्चों देखिए ना कितनी इंस्पिरेशन है, कितनी इंस्पिरेशन है अपने प्रोफेशन के अंदर। So just go on, kill it बच्चों, ईमानदारी से करो, मेहनत करो और रिजल्ट्स बहुत ब्यूटीफुल आएंगे। Love you so much, God bless you.